हेलो स्टूडेंस आज के इस लेक्चर में हम लोग इंटीग्रेशन का एक सिंपल सा एक्जाम्पल सॉल्फ करेंगे ठीक है यह एक एक्जाम्पल दिया है इंटीग्रेशन का ठीक है स्टूड्पल साइन 2x dx विद्ध है आप ये श्रूप ये पहले हम सोचो इसमें करना क्या पहली हमलो कैसे सुल्फ करेंगे अपरोच कैसे करेंगे इसमें ये रूट दिया है तो रूट नहीं चाहिए हमको तिक कुई क्योंकर रूट में कोई ऐसा ताइट का प्रफॉर्मूल तो हम लोग क्या करेंगे रूट को रिमूव करेंगे अभी इसमें बहुत सारी स्टूडेंट बोलेंगे भाई रूट अगर निकालना है तो हम उसको स्क्वायर कर जाएंगे आप इसको स्क्वायर करोगे रूट निकल जाएगा इसको अगर स्क्वायर करोगे रूट निकल ज तो यह पार्ट का स्क्वायर कैसा होगा ठीक है राइटन साइड में आप इसको स्क्वायर करके स्क्वायरूट को निकाल सकते हो ठीक है स्क्वायरूट को निकालना है तो इसको स्क्वायरिंग ऑन बोग दे साइड करोगे तो राइटन साइड का स्क्वायर निकल जागा पर स्क्वारिंग नहीं करते हैं तो हम लोग क्या करेंगे अम लोग एक लॉजिक लगाएंगे निकानने के लिए इसमें देखो वन को मैं साइन स्क्वार एक्स प्लस को स्क्वार एक्स क्या होता है वन होता है तो वन के जगह मैं स्क्वार एक्स प्लस को स्क्वार एक्स लिख सकता हूं ठीक है और स्वार्मूला पर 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 sin x into cos x होता है ठीक है dx ठीक है अब it is like sin square x plus cos square x plus 2 sin x into यह क्या है यह a plus b के format में लग रहा ठीक है a plus b का format में लग रहा है a square plus 2ab plus b square a plus b the whole square के format में है ठीक है तो अगर मैं इसमें वो formula अगर इसमें put करो तो I can write it like sin x plus cos x the whole square into dx ऐसा लिख सकता हूँ sin x plus cos x the whole square into dx ठीक है अब इसके अंदर square root हम cancel कर सकते हैं ठीक है ये ये 2 और square root cancel हुआ तो बचा गया sin x plus cos x dx ठीक है अब इसको integrate करते हैं अलग-अलग करके sin x dx plus integral of cos x dx ठीक है टीक है वोट इसे integration of sin x sin x का integration क्या होदा है sin x का integration minus cos x होदा है तो minus cos x ठीक है plus integration of cos x cos x is nothing but sin x ठीक है plus c लिखेंगे ठीक है constant ठीक है c लिखना ज़रूरी है ठीक है indefinite में c लिखने हैं आपने को ठीक है तो final answer is i is equal to minus cos x plus sin x ठीक है तो this is how you have to solve the question ठीक है इसमें आपको ध्यान देना है ठीक है कभी भी गर square root में दिया है ठीक है उसको आप मत कर स्क्वारिंग on both the side ऐसा मत करना ठीक है उसको पहले क्या square root में रिया तो square root के अंदर के part को पहले solve करना है ठीक है बाद में हम लोग को square है हम लोग आगे हम लोग cancel कर सकते हैं ठीक है तो यह बाद पर आप ध्यान देना है और accordingly simplify करोगे तो आपको यह question answer मिलेगा ठीक है तो I hope you have understood everything in this example ठीक है ठीक है